हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं आशीष सुधा स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel my technical gyan में। तो जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि आप यहां पर ये कैसे चेंज कर सकते हो, और अपन ने पिछली वीडियो में पूरा अबाउट मी सेक्शन ये यहाँ से लेकर यहाँ तक साथ में फ़ोटो और प्रोग्रेस बार सारा के सारा अपलोड चेंज किया था। अगर आपने वो वीडियो मिस कर दिया तो आपको आई बटन में पूरे कोर्स का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। आज हम चेंज करेंगे ये पूरा सर्विस का वाला सेक्शन, जिसमें अपन ये दोनों फील्ड और साथ ही साथ इसका icon भी चेंज करेंगे, ठीक है। और ठीक है, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले यहाँ पर आपको आपके H T M L coding में जाना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है सर्विस। यहाँ पर आप कंट्रोल एफ कर दो कहीं पर भी क्लिक करके। और यहाँ एक चीज़ बता दो, जैसे कि यहाँ पर ये आ रहा है केस से, मतलब अपर केस में आ रहा है, पर होता क्या है कि यहाँ पर अपन जो टाइप करते हैं तो इसमें एक कोडिंग होती है। तो वो क्या होता है कि वो जो आप, आप जो भी छोटे लोअर केस में लिखोगे तो भी वो अपर केस में हो जाता है। तो यहाँ पर आपको सर्च करना है, जैसे कि यहाँ पर सर्विस इस तरह से सर्च करो तो यहाँ पर आपको सर्विसेज सर्च करना है। सर्विसेज सर्च करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो ये सर्विस का सेक्शन आ गया और यहाँ पर आपको ये सारा का सारा फीचर्स दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपको ऑसम फीचर्स है, तो आपका जो सबसे पहला है वो अपन इसको चेंज कर देते हैं ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ ट्रांस, ठीक है, मैं इसको ट्रांसक्रिप्शन कर देता हूँ। और यहाँ पर मैं इसको चेंज करने के लिए ये आपका जो डिस्क्रिप्शन पार्ट है इसको चेंज करने के लिए यहाँ से कट कर देता हूँ और यहाँ पर सिंपल लिख देता हूँ खाली स्पीच टू टेक्स्ट, ठीक है। तो स्पीच टू टेक्स्ट कर देता हूँ ताकि आपको चेंज दिखा सकूँ। इसको मैं सेव कर लेता हूँ एक बार के लिए, फिर मैं आपको बताता हूँ वो icon कैसे चेंज करना है। यहाँ ये प्रोसेस हो चुका है। अब मैं इसको जाता हूँ यहाँ पर रिफ़्रेश करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये अपना रिफ़्रेश हो रहा है और वहाँ पर अपन, अपन को जो भी चेंजेस अपन ने किए, देखो ट्रांसक्रिप्शन और स्पीच टू टेक्स्ट, और यहाँ पर आपको पूरा लिखना है कि क्या सर्विस है उस तरह से, ठीक है। यहाँ पर आप सर्विसेज की जगह कोई भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर अब अपन इसका icon चेंज करें। icon चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर एक साइट जा, साइट पे जाना है जिसका नाम है यहाँ पर font awesome, F O N T और फिर ऑसम, ठीक है। आप यहाँ पर सर्च बार आएगा जिसमें आप यहाँ पर जो आइकन्स है उसमें जो सर्च बार में जाकर कहीं कुछ भी सर्च कर लो। जैसे ट्रांसक्रिप्शन के लिए ऑडियो होता है तो मैं उसका ऑडियो के अकॉर्डिंग कोई भी एक ले लेता हूँ। जैसे मेरे को ये भी ठीक लग रहा है, ये जो आपको ब्लैक में दिख रहे हैं, ब्लैक में ये आपको एक बिल्कुल ही फ्री है। और साथ ही साथ ये आपको जो आ, मतलब कि ग्रे ग्रे कलर में दिख रहे हैं ये सारे प्रो है, तो इनके लिए आपको पे पे करना पड़ेगा। तो इसके लिए आप कोई सा भी एक icon चूज़ कर लो जो फ्री हो, ठीक है। तो मैं ये फ्री वाला इसको चूज़ करता हूँ, इसके ऊपर आप क्लिक करो क्लिक करोगे तो ये आपको थोड़ा सा टाइम लेगा और ये उसको खोलेगा, ठीक है। तो अभी आपको icon बता रहा है, ठीक है। आप इसमें से साइज देख सकते हो अपने अकॉर्डिंग, तो कोई सा भी ले ले सकते हैं। जैसे कि मैं इसको टू एक्स पे ही ले लेता हूँ एक बार, कोई सा भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर ये आपको दिख रहा है इसका कोड है एच टी एम एल, तो यहाँ से आप कॉपी करो direct copy H T M L, तो ये कॉपी हो जाता है। डायरेक्ट जाओ आप अपनी उसमें, डायरेक्ट आप अपनी H T M L coding में जाओ और वहाँ पर जो अभी आपको चेंज करना है वो कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं फिर से सर्च करता हूँ, तो यहाँ पर आपको जैसे कि यहाँ पर आप देखो दिख रहा होगा जहाँ अपन के जो सर्विसेज का सेक्शन है उसके अंडर आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपको दिख रहा है सर्विस icon, ठीक है। और ये I class equal I N R I N R dot C O G, तो इसको यहाँ से आपको यहाँ तक पकड़ना है और इसको कंट्रोल we कर देना है। कंट्रोल we से क्या होगा कि अपने का जो कोड जो वहाँ से कॉपी हुआ था वो यहाँ पे पेस्ट हो जाता है। उस कोड को पेस्ट करने के बाद, ठीक है, तो यहाँ पर आपको कंट्रोल we करना है और वो कोड पेस्ट करना है। ये वाला जो अपना कोड था वो कोड अपन ने यहाँ पर पेस्ट किया, then अपन सेव करेंगे। सेव करने के बाद वो अपन अब उसको वापस रिफ्रेश करेंगे और फिर देखेंगे कि अपना icon चेंज होता है या नहीं। तो यहाँ पर ये हो गया। अब मैं वापस से जाता हूँ, यहाँ पर रिफ्रेश मारता हूँ, तो यहाँ पर ये icon चेंज हो चुका है, पर ये थोड़ा सा अभी सही से शो नहीं कर रहा है। तो गाइस जैसे ही यहाँ पर मैंने एक बार और रिफ्रेश किया तो ये अपना icon अपडेट हो चुका है। तो इस तरह से ये icon यहाँ पर आ गया था, वो पहले थोड़ा सा लोड नहीं हुआ था इसलिए प्रॉब्लम आ रही थी, पर जैसे ही मैंने उसको रिफ्रेश किया तो यह icon वापस आ चुका है। तो सीधा सा आपको यहाँ से कोड कॉपी करना है और यहाँ पर पेस्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको यूनिकोड होता है वो भी आप कॉपी कर सकते हैं, सॉलिड स्टाइल आप चेंज करके भी कॉपी कर सकते हैं, वो डिपेंड करता है आपका पर। ये अलग-अलग स्टाइल का अलग-अलग उसमें कुछ पेमेंट भी होता है, तो यहाँ पर आप इसको अलग-अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यह आपने यहाँ पर पेस्ट कर दिया और यह अपना इतना सेक्शन हो गया। तो यहाँ पर ये अपना icon अपडेट हो चुका है। icon अपडेट होने के बाद यहाँ पर मैं अब ये सेक्शन में आपको ये नंबर चेंज करके बता देता हूँ, बाकी आप पूरा के पूरा जैसे यहाँ पर मैंने यहाँ पर एक इमेज भी है तो आप उस इमेज को सर्च कर सकते हो, क्योंकि इसमें आपको मैं एक ट्रिक बताता हूँ। यहाँ पर एक जेपीजी ये हो गई, दूसरी जेपीजी ये, तीसरी ये, और इसके बाद कोई जेपीजी इमेज नहीं है। तो यानी कि अपन ने दो चेंज कर ली, जो तीसरी जो जेपीजी इमेज आएगी वो यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो। तो वो आप खुद करना, ताकि क्या है कि थोड़ी सी आपकी प्रैक्टिस बने। अगर सारा मैं बता दूंगा तो आपकी प्रैक्टिस नहीं बन पाएगी। यहाँ पर मैं सर्विस का सेक्शन है, तो सर्विस के सेक्शन में यहाँ पर ये जैसे कि मैं ये 310 कॉपी कर लेता हूँ, इसको फाइंड करना थोड़ा सा इजी है तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पर कंट्रोल एफ करेंगे और कंट्रोल we करेंगे, एंटर करेंगे।
तो यहाँ पर ये एक आ गया और यहाँ से नीचे स्क्रॉल डाउन करो, आप कोई भी कर सकते हो। मैंने जिस, मैं अलग-अलग तरीके से आपको बताना चाहता हूँ कि आप इसको कैसे कैसे कर सकते हो, ठीक है। तो ये यहाँ का ही आएगा अभी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये देखो यहाँ पर ये आ चुका है 310, ठीक है। और यहाँ पर कंप्लीटेड प्रोजेक्ट, तो आप अपने अकॉर्डिंग जितना आपका नंबर हो वो आप लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर डाटा टारगेट यहाँ 310 और change the number exact data target, तो आप यहाँ पर जो चेंज करोगे वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ, मैंने अभी तक 150 के आसपास कुछ करे हैं लोकल और दोनों में मिला के, तो ये यहाँ पर 150 हो गया, ठीक है। तो और यहाँ पर कंप्लीटेड प्रोजेक्ट आप यही रख सकते हो, ठीक है। आप चाहो तो यहाँ पर कुछ और भी कर सकते हो, वैसे इसको चेंज करने की ज़रूरत है नहीं। और यहाँ पर ये टारगेटेड भी वहीं आना चाहिए 150, ठीक है। तो ये इतना हो गया। उसके बाद आप यहाँ पर डिज़ाइन अवार्ड, अगर आपको कुछ मिला हो डिज़ाइन अवार्ड या फाइवर का top rated freelancer level one level two, उसी के साथ आपके पास अपवर्क का अकाउंट कुछ हो, जैसे उसका टैलेंट बेज आता है एक वो हो, या फिर आपको जॉब सक्सेस स्कोर रेशो 100%, साथ ही साथ आपको टॉप रेटेड का बेच मिला हो तो वो यहाँ आप अपडेट करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको 2 लिख देता हूँ एक बार के लिए, ठीक है। यहाँ पर अपन ने 2 कर दिया और डिज़ाइन अवार्ड की जगह यहाँ पर अपन कुछ भी लिख सकते हैं कि हाँ फ्री फ्रीलांसर फ्रीलांसर अवार्ड कर दिया अपन ने, ठीक है। और उसी के साथ यहाँ पर आप नीचे जाओगे तो यहाँ पर फेसबुक लाइक अगर आपके हो तो ठीक, नहीं हो तो भी अपन कुछ कर ही देते हैं यहाँ पर। जैसे कि मैं इसको 3000 कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसको 3000 कर दिया और ये हो गया। उसी के साथ ये अपना एक और सेक्शन बच रहा है, तो यहाँ पर डाटा प्रोजेक्ट नंबर जो प्रोजेक्ट आपके जो रनिंग में है वो आप कितने देना चाहोगे, तो आप एक काम करना 5 से ज़्यादा मत देना, ताकि होता क्या है अगर क्लाइंट को ऐसे अगर बाई चांस वो वहाँ से हायर करना चाहे, अगर उसको लगे कि तो वो उसको लगेगा कि ये बहुत ही बिजी बंदा है, इसको काम देने से मतलब नहीं है और ये नहीं कर पाए, तो इसलिए आप क्या करना कि यही रखना। तो और यहाँ पर मैं इसको सेव कर देता हूँ, ठीक है। तो अपन ने सारी चीज़ें सेव कर ली यहाँ पर, ठीक है। ये यहाँ पर सेव हो रहा है, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। यहाँ पर सेव होता है, डायरेक्ट इसको रिफ्रेश मारेंगे तो ये सारे ही सारे नंबर अपने यहाँ पर चेंज हो जाएंगे। इस तरह से आज अपन ने service section को पूरा ही पूरा एडिट कर लिया। जैसे कि यहाँ पर डेढ़ सौ, दो सौ, तीन हज़ार और पाँच हो गए, ठीक है। तो इस तरह से ये हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अपना पूरा के पूरा सेक्शन चेंज हो चुका है। तो इस तरह से आपको चेंज करना है, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको नेक्स्ट video में बताऊंगा आप बाकी अपना एक पोर्टफोलियो और साथ ही साथ यहाँ पर ये एक जो आपको अपवर्क का वगैरह का लिंक लगाना है वो, और उसके नीचे आपको ये जो एक सेक्शन आएगा ये से हेलो टीम में या इसके लिए अपन कांटेक्ट में करेंगे तो उसको कैसे, ये अपना जो लास्ट दो वीडियो बनने की अब जिसमें आपको ये एक पूरा सेक्शन है और एक पूरा सेक्शन है, दो video में मैं पूरा ये कोर्स कंप्लीट कर दूंगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।